Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel unique math unique GS. मैं सचिन आज आपको live test कराने जा रहा हूं जीके का, और ये हमारे चौदह नंबर वीडियो है। ठीक है दोस्तों, तो ये test आपके लिए SSC, railway, NTPC, group D, UP police, army के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और test स्टार्ट हो चुका है, एक बार सभी share कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन यह कि हम्पी के खंडहर कहाँ हैं। तो आपको बताना है कि जो हम्पी के खंडहर हैं वो कहाँ हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो उनमें से एक आंसर टिक करना है और हर एक आंसर टिक करने के लिए आपको चार सेकंड दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपका पहला ऑप्शन है कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात। ठीक है दोस्तों, तो अब आपका टाइम स्टार्ट होता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका ए ऑप्शन है, कर्नाटक। क्या है दोस्तों? कर्नाटक। तो जो हम्पी के खंडहर हैं वो कहाँ पड़ते हैं दोस्तों? कर्नाटक राज्य में। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन ये है कि कौन सी कायांतरित चट्टान है। तो अब आपको बताना है, आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और उनमें से बताना है कि कौन सी चट्टान कायांतरित है। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन है आपके ग्रेनाइट, सेल, संगमरमर, बेसाल्ट। तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका बी ऑप्शन है। क्या है? सेल। तो इसमें क्या होता है, जो सेल होता है वो क्या होता है? कायांतरित चट्टान होता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन यह कि सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह है। तो अब आपको बताना है जो हमारा सौरमंडल है उसमें सबसे सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तो आपके ऑप्शन है पृथ्वी, शुक्र, बृहस्पति, शनि। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन होगा। क्या होगा? सी, बृहस्पति। जो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है वो क्या है? बृहस्पति ग्रह। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और एक बार सभी test को share कर देंगे अपने study group में।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार RAILWAY में आ चुका है, NTPC GROUP-D, SSC में भी कई बार पूछा जा चुका है, रिपीट क्वेश्चन है एसएससी का। तो चलिए क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन यह है कि गोबर गैस में मुख्यतः होता है। तो अब आपको बताना है, ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास कि गोबर गैस में मुख्यतः क्या पाया जाता है। तो पहला ऑप्शन है आपका एथिलीन, एथेन, मीथेन या इनमें से कोई नहीं। तो आपका टाइम स्टार्ट होता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका सी ऑप्शन होगा। क्या होगा? सी ऑप्शन, मीथेन। तो गोबर गैस में जो पाया जाता है मुख्यतः वो क्या होता है? मीथेन होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन यह है कि नाबार्ड है, तो अब आपको बताना है जो नाबार्ड होता है वो क्या होता है। तो ऑप्शन हैं आपके, नाबार्ड बैंक होता है, या फिर सार्वजनिक बैंक होता है, या फिर बीमा निगम होता है, या इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, एक बार और मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन को। नाबार्ड है, अब आपको बताना नाबार्ड क्या है, क्या कोई बैंक है या सार्वजनिक बैंक है या बीमा निगम है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आपको चार, चार सेकंड दिए जाते हैं आपका आंसर टिक करने के लिए। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो बीमा निगम होगा। तो नाबार्ड क्या है? नाबार्ड बैंक नहीं है ना, सार्वजनिक बैंक है ना बैंक है, वो क्या है? एक बीमा निगम है, बीमा, बीमा कारपोरेशन यानी कि लाइफ कारपोरेशन। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन यह है कि चमेली देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो क्या है क्वेश्चन, क्या है क्वेश्चन ये है कि जो चमेली देवी पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको बताना है जो चमेली देवी पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो पहला ऑप्शन है आपका साहित्य, पत्रकारिता, विज्ञान या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो चमेली देवी पुरस्कार है उसके लिए जो आपका बी ऑप्शन है वो क्या है, एकदम करेक्ट आंसर है। क्या? बी ऑप्शन, पत्रकारिता के क्षेत्र में चमेली देवी पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन यह है कि जो रेगुर मिट्टी है, रेगुर मिट्टी क्या, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है। तो अब आपको बताना है कि जो रेगुर मिट्टी है वो किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। रेगुर मिट्टी को बोलते हैं ब्लैक सॉइल। क्या बोलते हैं? Black soil. रेगुर अगर आपसे पूछा जाए कि रेगुर मिट्टी कौन सी होती है तो कौन सी होती है? ब्लैक सॉइल। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा चुका है। तो आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका ए ऑप्शन होगा, महाराष्ट्र। जो ब्लैक सॉइल होती है या रेगुड़ मिट्टी होती है वो किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पाई जाती है? महाराष्ट्र में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अब आपको बताना है जो देश में सर्वाधिक वन क्षेत्र किस राज्य में है। तो दोस्तों अब आपको बताना है जो हमारे भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा वन पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में क्या होता है दोस्तों, सबसे ज़्यादा वन वन क्षेत्र पाया जाता है मध्य प्रदेश राज्य में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें, ताकि जब भी आपके हम अपनी वीडियो अपलोड करें तो आपके पास सबसे पहले पहुंचें। ठीक है दोस्तों, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। जो वायुमंडल में जो बादल तैरते हैं, जो बादल तैरते हैं उनका कारण क्या है? तो क्वेश्चन ये है कि जो वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है। तो आपको बताना वो किस रीजन से, जो वायुमंडल में जो बादल चलते हैं या तैरते हैं वो किस रीजन से चलते हैं। तो ऑप्शन है आपके ताप, दाब, वेग या फिर घनत्व। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन होगा, घनत्व। क्या? घनत्व। तो जो बादल वायुमंडल में जो बादल तैरते हैं वो किसके कारण तैरते हैं? घनत्व के कारण, डेंसिटी के कारण। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन ये है कि जो हमारी राज्यसभा होती है, एक बार मैं पढ़ देता हूँ क्वेश्चन को पहले। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन ये है कि जो हमारी राज्यसभा होती है उसका पदेन सभापति कौन होता है। पदेन सभापति का मतलब ये है कि जैसे पाँच साल बाद बदला जाता है राष्ट्रपति, तो आगे कौन होगा। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन है आपकी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या राज्यपाल। ठीक है दोस्तों, तो आपको बताना है जो राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है। तो अब आपका टाइम स्टार्ट होता है।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका उपराष्ट्रपति। तो दोस्तों जैसे हमारे यहाँ होते हैं राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, तो उपराष्ट्रपति को उसके पद के लिए सैलरी नहीं मिलती है। उपराष्ट्रपति को किसके लिए सैलरी मिलती है? उसके राज्यसभा के सभापति होने के के लिए क्या मिलती है उनको? सैलरी मिलती है। ठीक है दोस्तों, तो जो हमारे राज्यसभा का प्रेसिडेंट सभापति होता है वो कौन होता है? उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट। तो आपको बताना है कि इस समय पे हमारे पे हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट यानी कि उपराष्ट्रपति कौन है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, एक बार टेस्ट को शेयर ज़रूर कर दें सभी दोस्त। क्वेश्चन ये है कि दार्जिलिंग स्थित है, तो अब आपको बताना है जो दार्जिलिंग है वो कहाँ स्थित है, यानी कि किस राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन है आपके हिमाचल प्रदेश, गुजरात, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। तो सही आंसर टिक करने के लिए आपको चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों अगर आप ए ऑप्शन चुन रहे हैं तो वो बिल्कुल गलत है, एकदम इनकरेक्ट। तो जो एकदम करेक्ट आंसर है वो आपका सी ऑप्शन है। दार्जिलिंग कहाँ है? दार्जिलिंग पड़ती है आपकी पश्चिम बंगाल राज्य में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर रिपीटेड क्वेश्चन आ चुका है एसएससी और RAILWAY का। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि विश्व की सबसे गहरी झील है, तो आपको बताना है कि जो विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है। तो ऑप्शन है आपके विक्टोरिया झील, बैकाल झील, सुपीरियर झील या वॉन झील। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन, जो विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील। ठीक है दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व की सबसे बड़ी मीठे या ताज़े जल की, ताज़े पानी की या मीठे पानी की है, तो वो कौन सी झील है? सुपीरियर झील। अगर पूछे खारे पानी की या खारे जल की, तो वो कौन सी झील है विश्व की सबसे बड़ी? वॉन झील। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि जापान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है। ठीक है दोस्तों, क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन ये है कि जापान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है। तो आपके ऑप्शन है वॉलीबॉल, बेसबॉल, हैंडबॉल या जूडो। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड दिए जाते हैं।
तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन, जूडो। तो जापान का जो राष्ट्रीय खेल क्या है? जूडो। तो ये क्वेश्चन हमने पोस्ट भी डाली थी, लेकिन ज़्यादातर लोगों के आंसर गलत आए। उन्होंने किसी ने वॉलीबॉल किया, किसी ने बेसबॉल किया, लेकिन गलत है। तो थोड़ा हम आपको हिंट दें, जैसे कि जापान में जा से स्टार्ट हो रहा है और जूडो में भी कहाँ से हो रहा है, ऐसे आप लिंक करके याद रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अब आपको बताना है कि जो नरौरा परमाणु संयंत्र कहाँ स्थित है। तो दोस्तों अब आपको बताना है जो नरम नरौरा परमाणु संयंत्र क्या है, नरौरा परमाणु संयंत्र किस राज्य में स्थित है। तो आपके ऑप्शन है बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या गुजरात। तो अब आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा इसका वो होगा डी ऑप्शन, गुजरात में। तो जो नरौरा परमाणु संयंत्र है वो कहाँ स्थित है? गुजरात में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए मैंने इस टेस्ट में। क्वेश्चन ये है कि भारत में नहर द्वारा सिंचाई में कौन सा राज्य अग्रणी है, यानी कि सबसे ज़्यादा भारत शहर में नहरों द्वारा सिंचाई होती है, यानी कि पानी लगाया जाता है खेतों में। तो आपके ऑप्शन है पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए ऑप्शन, पंजाब। तो पंजाब में क्या होता है दोस्तों, ये भारत का सबसे ऐसा राज्य है, इसमें क्या होता है, इसमें नहर द्वारा सबसे ज़्यादा भारत में सिंचाई होती है, नहर द्वारा पानी लगाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये कि बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है। ठीक है दोस्तों, दोबारा क्वेश्चन में पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन ये है कि जो बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व है, बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व वो किस राज्य में स्थित है? तो आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश। तो अब आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों जो एकदम इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सी, कर्नाटक। क्या होगा दोस्तों? कर्नाटक। जो बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व है वो किस राज्य में स्थित है? वो है आपका कर्नाटक में। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और टेस्ट को ज़रूर share कर दें और पसंद आ रही हो वीडियो तो लाइक।
तो दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन यह है कि भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है। तो अब आपको बताना है जो भारत में चंदन की लकड़ी है जो उसके लिए कौन सा प्रसिद्ध राज्य है। तो आपके ऑप्शन हैं महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, तो आपको सही आंसर टिक करने के लिए चार सेकंड का समय दिया जाता है। तो दोस्तों इसका भी जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। क्या? कर्नाटक। तो चंदन की लकड़ी के लिए भी क्या प्रसिद्ध है दोस्तों? कर्नाटक। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? क्या है क्वेश्चन? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो अब आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश। ठीक है दोस्तों, तो अब आपका टाइम स्टार्ट होता है। तो दोस्तों जो एकदम करेक्ट आंसर होगा वो आपका डी ऑप्शन होगा, उत्तर प्रदेश। तो ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों जो हमने आपको लास्ट वीडियो में दिया था घर के लिए होमवर्क, उस क्वेश्चन का आंसर आपको आज बता देते हैं। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि पोस्ट ऑफिस किसकी रचना है। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि पोस्ट ऑफिस किसकी रचना है। तो पहला ऑप्शन है आपका मुंशी प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, धर्मवीर भारती और बंकिम चंद्र चटर्जी। तो दोस्तों जो इसका एकदम करेक्ट आंसर था वो था बी ऑप्शन, रविंद्रनाथ टैगोर। क्या था? रविंद्रनाथ टैगोर की जो पोस्ट ऑफिस है वो किसकी रचना है? रविंद्रनाथ टैगोर की। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Love you all, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट टेस्ट में।